Hello friends, most welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको अपने वीडियो में लेटेस्ट डिज़ाइनर ब्लाउज़ की कटिंग और स्टिचिंग दोनों बताने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक और शेयर कर दें, साथ ही चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। लंबाई है हमारी तेरह इंच, चेस्ट है चौंतीस इंच, कमर है उनतीस इंच, शोल्डर है हमारे चौदह इंच, स्लीव की जो लेंथ है वो है साढ़े पाँच इंच और उसकी गोलाई ग्यारह इंच। गला हमें बनाना है आगे छः इंच और पीछे बॉट नेक। तो ये बॉट नेक ब्लाउज़ है। अब ये है मेरे पास साड़ी वाला पीस जिसमें लेस लगी है स्लीव के लिए। तो इस लेस को हमें पहले निकाल लेना है और ये है हमारा लाइनिंग। तो सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग शुरू करेंगे। तो ये मैंने डबल फोल्ड कर लिया है, किनोर है इस साइड में, तो इस तरह से फोल्ड करना है आपको, आड़े में नहीं कटिंग करनी है। अब हमारी लंबाई जो है वो है तेरह इंच, यानी कि ये हम ले लेंगे चौदह इंच, एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए आधा इंच नीचे और आधा इंच ऊपर। देखिए हमने इसको डबल फोल्ड किया है दस इंच में। शोल्डर है हमारे चौदह इंच। अब पीछे क्योंकि बॉट नेक है तो जो एग्जैक्ट शोल्डर है जो हमने नापा है अपना, बस वही हमें लेना है, ना कुछ ऐड करना है ना कुछ लेस करना है। तो ये सात इंच पर एक निशान लगा लेंगे और उसके बाद आर्म होल, आर्म होल जो आप नॉर्मल लेते हैं अपने ब्लाउज़ में उससे एक इंच आपको ज़्यादा रखना है क्योंकि ये बॉट नेक है। और इस आर्म होल को आपको आधा इंच अंदर के साइड में लेना है। और उसके साथ में हमें देखना है चेस्ट। चेस्ट है हमारा चौंतीस इंच, उसका वन फोर्थ हिस्सा जो है वो होता है साढ़े आठ इंच और ये हो जाएगा हमारा डेढ़ इंच का मार्जिन। और इसी तरह से कमर भी वैसे एग्जैक्ट ही रहेगी, अगर ज़्यादा अंतर नहीं है तो ये सेम नाप ही आता है नापने पर भी। और ये डेढ़ इंच का मार्जिन और आर्म होल को अब दे देंगे हम गोलाई। गला बॉट नेक बनाना है, चार इंच की चौड़ाई ले रही हूँ मैं। और देखिए इस तरह का हमें बॉट नेक में ये शेप और ये डिज़ाइन बनानी है। ये लेंगे हम पीछे तीन इंच का। ये डिज़ाइन मैं आपको इसलिए बता रही हूँ ताकि आप अंदाज़ा लगा सकें कि किस तरह की डिज़ाइन बन सकती है इसमें। और नीचे से मैंने इसको लिया है साढ़े तीन इंच, आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं जितना आप पहनते हैं ब्लाउज़। और फिर उस पर एक ड्रॉप शेप इस तरह से ड्रॉ कर लेना है। अब ये है, इसको भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं और इस डिज़ाइन के अकॉर्डिंग हम पीछे वाली डाट का निशान लगाएंगे बाद में।
और ये जो ड्रॉप शेप हमने कटिंग किया है इसको हमें रखना है और साथ ही ये आधा इंच की ढाल दे देंगे हम शोल्डर में। अब देखिए अब डबल फोल्ड किया हमने आधा इंच ज़्यादा में और यहाँ पर हम मार्जिन छोड़ देंगे, जो हुक पट्टी का मार्जिन आप लेते हैं अमूमन उतना। उसके बाद आप चाहें तो इस तरह से पिछला हिस्सा रख सकते हैं उस कपड़े पर। ये हो जाएगा हमारा गले का निशान और ये शोल्डर का। अब इस पार्ट में हमें क्या है, आगे वाले में डाट आती है आर्म होल पर, तो इस आर्म होल को हमें आधा इंच नीचे की साइड में सरका लेना है और ये आर्म होल भी हमने ड्रॉ कर दिया है। अब इसकी लेंथ, लेंथ हमने पीछे हिस्से की ली थी चौदह इंच और आगे की लेंगे हम दो इंच ज़्यादा सोलह इंच, जिसमें बेल्ट जुड़ने में चला जाएगा एक इंच, आधा इंच की डाट आ जाएगी साइड फिटिंग में और आधा इंच ही हमने आर्म होल में बढ़ा लिया था, तो इस तरह से हमने दो इंच इसको एक्स्ट्रा लिया है। गला छः इंच बनाना है, यानी कि लंबाई ले लेंगे हम साढ़े छः इंच और इसको राउंड में शेप दे देना है। अब देखिए हमारा चेस्ट साढ़े आठ यानी कि नौ इंच हो जाएगा। उस आधे इंच का जो आगे वाला मार्जिन है उसको भी साथ में रखकर नौ इंच है ये, तो ये नौ इंच पर हमारा निशान और ये डेढ़ इंच का मार्जिन है, साढ़े दस में हमने इसको फोल्ड कर रखा है, तो पीछे जो भी बचा है वो डेढ़ इंच है। अब ये जो आर्म होल है इसको हमें अंदर के साइड में लेना है आधा इंच, ऊपर से हमें बेल्ट अलग करना है जो कि कर लेंगे हम तेरह इंच पर। बाकी जो तीन इंच है वो हमारा बेल्ट रहेगा। यहाँ पर पौन इंच का तिकोना हिस्सा बना लेंगे हम।
आधा इंच का शोल्डर डाउन कर लेंगे। अब आते हैं हम टक्स पर। तो हमारा चेस्ट है थर्टी फोर, यानी कि इस मार्जिन को छोड़कर हुक वाली पट्टी का मार्जिन जो है उसको छोड़कर आपको तीन पॉइंट चार या लगभग साढ़े तीन इंच पर एक निशान लगाना है और ये दो इंच इसकी लंबाई लेनी है। अब यहीं से हम नापेंगे एक इंच ऊपर और सीधी लाइन खींच लेंगे। और हुक पट्टी की तरफ से ये ढाई इंच की डाट आ जाएगी हमारी और ये डेढ़ इंच का अंतर है तो डेढ़ इंच के गैप में ही तीसरी डाट हो जाएगी। साइड फिटिंग की तरफ थोड़ा तिरछा में रखना है और चार इंच ले लेंगे आर्म होल पर और यहाँ से भी डेढ़ इंच का गैप, ये हो जाएगा हमारा चौथा टक्स। स्लीव के लिए हमें चार फोल्ड करना है कपड़े को। अब हमारे स्लीव की लंबाई जो है साढ़े पाँच इंच और गोलाई है ग्यारह इंच, तो ये ले लेंगे हम साढ़े छः इंच लंबाई में। और यहाँ से हमारा जो सेकंड निशान होगा लगभग हाफ में सवा तीन में। गोलाई हमारी ग्यारह इंच यानी कि साढ़े पाँच इंच और इससे एक इंच ऊपर, इससे ऊपर वाली जो लाइन खींची है उस पर लगभग सवा इंच ज़्यादा यानी कि पौने सात इंच। और इसको देंगे हम इस तरह गोलाई। अब इस स्लीव में से हमें दो हिस्सों को आगे की गोलाई देनी है। अब इन सारे पार्ट्स को हम साड़ी वाले पीस पर रखकर कट कर लेंगे। थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही कटिंग करें साइड में से, जब हम जोड़ेंगे तो वो निकल जाएगा, कम नहीं होना चाहिए। इसका स्टिचिंग का हमारा अगला वीडियो होगा, तो ये डिज़ाइन कैसी बनती है आप उस वीडियो में देख सकते हैं।
तो ये इस तरह से आप Easy way में बोट नेक ब्लाउज़ कटिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, पसंद आए तो ज़रूर लाइक और शेयर कर दें। और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो ये हमारा पिछला हिस्सा है। तो सबसे पहले हम इसे अस्तर के साथ में अटैच करेंगे। आधा इंच की सिलाई लगानी है। आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो ये आधा इंच की सिलाई लगाने के बाद एक सिलाई आपको अस्तर पर लगानी है। और उसको फोल्ड कर देना है। आप चाहें तो यहाँ पर पट्टी भी लगा सकते हैं, तो आपकी इच्छा हो वैसा आप कर सकते हैं यहाँ पर। अब ड्रॉप शेप कटिंग किया है हमने। तो सबसे पहले इस ड्रॉप शेप को आपको अटैच करना है। और इसी तरह हमें दोनों तरफ से भी इसको अस्तर के साथ में जोड़ लेना है। आप हल्के हाथों से जोड़ेंगे तो कोई सलवट नहीं आएगी, और आए तो इस तरह से आप एक्स्ट्रा कपड़ा निकालते रहें। तो ये हमारा चारों तरफ से जुड़ जाएगा। बीच से हमने इसको कट कर लिया है। अब ड्रॉप शेप जब हमने कटिंग किया था तो हमने ये बीच वाला हिस्सा जो हमारा निकला है उसे रख लिया है। तो उससे हमें कटिंग करनी है बुकरम। बहुत ही सिंपल और सुंदर डिज़ाइन है ये, आप आसानी के साथ में बना सकते हैं इसको। तो ये हमने कर लिया इसको ड्रॉ। अब ये देखिए लगभग दो तीन इंच नीचे यहाँ पर हमें बनाना है एक गोला, और साथ में उसके जस्ट नीचे सवा सवा इंच का मैं निशान लगा रही हूँ। तो ये निशान हो गया है सवा इंच का, और यहाँ ऊपर के साइड में एक राउंड शेप।
तो ये देखिए इस तरह से कटिंग हो जाएगा। अब मेरे पास पेपर बुकरम है, अंदर वाली कटिंग हम बाद में करेंगे। उसे जिस कपड़े पर बनाना है उस पर मैंने इसको चिपका लिया है। तो ये चारों तरफ से मैंने कटिंग कर दिया है। अब देखिए हमने निशान लगाया जो था उसको हम अब कटिंग करेंगे। इस तरह से पहले पूरा चिपकाने से क्या होता है, सलवट नहीं आती किसी भी तरह की। और अगर हम पहले कटिंग करते हैं तो बुकरम को बिठाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, वो कम ज़्यादा भी हो सकता है। तो ये इसके बाद हमने इसको कटिंग कर लिया है। अब ये है हमारा नेक। तो इस नेक पर आपको सेंटर का निशान लगा लेना है और सेंटर पर रखकर एक बार इसको अटैच कर दें ताकि बीचों बीच रहे ये डिज़ाइन। बिगनर जो है वो काफ़ी अच्छे से ये डिज़ाइन बना सकते हैं। तो ये हमने सिलाई के साथ में इसको चिपका लिया है। अभी देखिए इसकी चोंच के लिए मैंने एक कंगूरा बनाया है, तिकोना, दोनों ही साइड में इसे लगा लेना है और उसके बाद एक लेस से हमें इसको अटैच कर लेना है, दबा लेना है। अब पाइपिंग के लिए एक इंच की ओरेब ली है मैंने और इस ओरेब को आपको खींचते हुए लगाना है क्योंकि राउंड शेप है।
और यहाँ पर पाइपिंग लगाएँ तो नीचे क्योंकि बुकरम लगाई हुई है हमारे तो बहुत ज़्यादा इसको दबाव में नहीं लें, वरना पाइपिंग जो है वो थोड़ी मोटी बनेगी। उसके बाद में अगर आपको परेशानी आ रही है तो आप इस तरह से इस पाइपिंग को आधा इंच पहले अंदर के साइड में फोल्ड कर लें। ये हमने पहले से फोल्ड कर दिया है इस सोरे पट्टी को। और अब आप सीधी तरफ़ से जितनी पाइपिंग चाहिए उस हिसाब से इसको पलट लें। और यहाँ से हम इसको जॉइंट कर लेंगे। गले पर भी हमें पाइपिंग लगानी है तो इसी मेथड से हम लगा लेंगे। एक इंच की ओरेब है और इसको भी हल्का खींचते हुए ही लगाना है। तो ये ऊपर भी पाइपिंग लग जाएगी। अब यहाँ पर हमने आँख बनाने के लिए बटन लगाए हैं, आप कोई भी तरह का बीट्स यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारी डिज़ाइन हो जाएगी बैक नेक में और बहुत ही सिंपल और सुंदर। अब ये है हमारे आगे वाले हिस्से जिसको मैंने अटैच कर लिया है अस्तर के साथ में, और जो डार्ट थी वहाँ पर भी एक एक मशीन चला ली ताकि दोनों अटैच हो जाएँ। अब सबसे नीचे वाली डार्ट को लगभग पौन इंच में लगाना है और जो बाकी तीनों डार्ट है उसको पाव इंच में। तो ये इस तरह से हमारा पफ बन जाएगा। यह है बेल्ट नीचे वाला, तो इसको भी मैंने फोल्ड कर लिया जैसे हमने पिछला हिस्सा फोल्ड किया था, ताकि पट्टी लगानी नहीं पड़े।
नीचे वाली डाट को हल्का सा फोल्ड कर दें। अब आप चाहें तो बेल्ट पर ऊपर सिलाई चला सकते हैं, उससे क्या है मजबूती आ जाती है थोड़ी सी। कपड़ा अगर निकलने वाला हो, खुसकने वाला हो तो भी फिक्स हो जाता है। तो दोनों हिस्से तैयार करने के बाद आप इस तरह से इनको नाप कर देखें, बराबर नहीं है तो बराबर करने की कोशिश करें, उसके बाद में ही पट्टी लगाएं। तो ये हुक पट्टी है जो सिर्फ अस्तर से लगानी है हमें। और यहाँ पर गले के साइड में इसको पाव इंच इस तरफ निकाल लेना है ताकि गला फिटिंग से आए। और फिनिशिंग के साथ उलटने के लिए आप कॉर्नर पर इस तरह से मशीन चला सकते हैं। दूसरी तरफ लगानी है हमें आई वाली पट्टी, तो उसमें अस्तर और साड़ी वाला पीस जो है दोनों यूज़ करने हैं। और इसमें भी गले की तरफ आपको पाव इंच छोड़ लेना है। तो ये दोनों हिस्से हो जाएंगे हमारे। अब हमें पहले आगे नेक के लिए पाइपिंग लगा लेनी है और उसके बाद शोल्डर अटैच करना है। और पाइपिंग आप अपनी इच्छा से अपने तरीके से लगा सकते हैं। जैसा हमने पीछे गले में बनाया था आप उस तरह से भी लगा सकते हैं। अब सीधी तरफ से जो सिलाई लगा रही हूँ मैं वो बिल्कुल कॉर्नर पर लगा रही हूँ, और जो पहले मैंने सिलाई लगाई थी वो कच्ची थी, यानी कि ये सिलाई को मैं निकालने वाली हूँ। अब हमें शोल्डर अटैच करना है। अब हमें स्लीव जोड़नी है। तो स्लीव जोड़ने से पहले आप इन दोनों हिस्सों को देखें बराबर है या नहीं। अगर नहीं है, पाव इंच तक का गैप है तो आप इसको हल्का सा कट कर लें। इसी तरह से स्लीव में भी हमें देख लेना है। मैंने स्लीव पे बॉर्डर अटैच कर दिया है तो इसको भी आपको देखना है, यहाँ पर बराबर होना चाहिए।
यह है पीछे वाली डाट के लिए। तो पहले एक यूँ ही मशीन चला लें और उसके बाद आधा इंच की हमें डाट लगानी है यहाँ पर। फिटिंग करने के लिए सबसे पहले आप एक इंच पर चला लें। अब हमें अपनी कमर नापनी दोनों तरफ़ सिलाई लगाने के बाद में, जो ट्वेंटी नाइन इंच कमर है हमारी, और अभी हमारे पास है थर्टी वन, यानी कि दो इंच हमें कवर करना है। ग्यारह इंच स्लीव है आगे से, और आगे अगर मोटा हैवी बॉर्डर हो तो आप हल्का सा उसको लूजिंग दे दें। अब देखिए जो निशान हमारा कटिंग के वक्त का था, सेम यहीं पर चलेगी हमारी मशीन, और इसके अलावा आप एक दो सिलाई और लगा के इसको फिटिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा, पसंद आए तो ज़रूर लाइक और शेयर कर दें, और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें। Thanks for watching.